हलो फ्रेंड्स वल्कम टू माई चैनल आज मैं आपको एक ऐसा ओर्गिनाइजर बॉक्स बनाना बताऊंगी जिसको आप बहुत ही आसानी से बना लोगे अगर आप बेगिनर भी हो और आपको सिलाई बहुत कम आती है तो भी आप इस तरह का ओर्गिनाइजर बॉक्स बहुत इसकी जो कटिंग और मेजर्मेंट है इतना सिम्पल है कि बहुत ही आसानी से किसी को भी यह समझ में आ जाएगा कि किस तरह से मैंने यह और ही मिटर बॉक्स बनाने के लिए मैंने एक मिटर यह कपड़ा लिया है कपड़ा जिस तरह का पैन्ट पीस का कपड़ा आता है उस की जगा आप बुखरम ले सकते हो या कोई जो अनाज के गयों के आटे की कट्टे वगरा होते हैं तो उसकी मोटी सी पॉलिथीन होती है वो भी आप ले सकते हो एक मीटर मैंने ये चैन ली है बैक पे लगाने के लिए अब सबसे पहले कपड़े को हमें लंबाई की साइड से डबल फोल्ड करना है इसमें से पहले मैंने एक बार आपको पाउच बना के भी बताया था तो साइड में कोने में से मैंने वो कपड़ा यूज किया था और उसके बाद अब इसमें से ही मैं बना रही हो ये और गिनाइजर बॉक्स तो इस तरह से आप घर घर पे सिलाई करत और इस तरह की चीज़े बनाते हो तो आप एक ही पीस से बहुत सी चीज़े बना लेते हो बहर कोई कपड़ा किसी ना किसी काम में आई ही जाता है तो कपड़े को मैंने लंबाई की साइड से डबल फोल्ड कर लिया है और इसका जो खुला वाला हिस्सा है जो मेरी तरफ है इस साइड में अब इसकी नीचे से जो चोड़ाई है वो है बीस इंच डबल फोल्ड करने के बाद ये चीज़ ध्यान रखेगा डबल फोल्ड करने के बाद इसकी नीचे से जो चोड़ाई है बीस इंच है अब इस पे बैक की हाइट आपको ध्यान रखनी है जितनी हाइट होगी उतने ही बैक की चोड़ाई होगी इतना सिम्पल मेजरमेंट है तो 10 इंच की मैं इस बैक की हाइट रखने वाली हूँ तो 10 इंच का मुझे यहाँ पर निशान लगाना है तो नीचे की तरफ 10-10 इंच का एक बार निशान लगा कर एक सीधी लाइन बना लेंगे अब यह जो लाइन बनाई है इसके ओपर हमें 10 इंच का एक निशान लगाना है तो 10 इंच पर मैंने निशान लगा दिया है अब इसके बाद ऊपर की तरफ भी हमें 10-10 इंच पर निशान लगातना है और उसके बाद एक सीधी लाइन बनानी है तो बीच बीच में जब हम यह लाइन होती है बिल्कुल सीधी आती है तो इस चीज का ध्यान रखिए जब भी सीधी लाइन ड्रो करनी हो तो बीच पीच में हमें दो तिन निशान लगा लेने चीए और उसके बाद लाइन ड्रो करनी चीए तो लाइन बिल्कुल सीधी आएगी अब यहां साइड से मैंने उ 10 इंच पर एक निशान लगाना है, फिर 10 इंच के उपर एक निशान लगाना है, और उसके उपर भी 10 इंच का एक निशान लगाना है, तो इस लाइन के उपर की तरफ हमें 10-10 इंच पर 3 निशान लगाने हैं, तो यहाँ पर मैंने 3 निशान लगा दिये हैं, 10-10 इंच पर और इसके बाद इस साइड से भी हमें 10-10 इंच पर 3 निशान लगा देने हैं और उसके बाद इन दोनों निशानों को इस तरह से मिलाना है सीधी लाइन बना देंगे इस तरह से तो इस तरह से ये तीन box बन गए है उपर की तरफ और नीचे की तरफ है जो लंबा वाला है तो वो back की लंबा ही होती है तो आपकी choice पर depend करता, आप इसको कितना लंबा करना चाहते हो तो उतना ही जोड़ा ले लिजे नीचे की तरफ आप कपड़े को और अब इसकी हम cutting कर लेते हैं और cutting करने के बाद कुछ इस तरह से ये L शेप में दिखाई दे रहा है और इसको हम इस तरह से खोल लेते हैं तो ये थोड़ा सा ये T शेप में देख सकते हो इस तरह से इसकी cutting होगी तो आपको ये clear हो चुका होगा कि इसकी मैंने cutting किस तरह से की है अब इसके बाद हम same इसको अस्तर के उपर रखके as it is cut कर लेंगे कोई measurement करने के ज़रत नहीं है बस इसको double fold करके अस्तर को भी double fold किया है मैंने और इसके उपर इसको इस तरह से रख देंगे और इसके बाद अस्तर की cutting कर लेते है और यहाँ पर मैंने अस्तर की भी cutting कर ली है अब इसके बाद बारी आती है इसके अंदर जो हम rubber seat लगाएंगे उसकी cutting करने की तो उसको हम इस कपड़े के उपर रखकर उसके बाद इसको भी same size का cutting कर लेंगे अगर लंबाई चोड़ाई में किदर से कम पढ़ता है तो हम इसके piece कट करके फिर उसके उपर रख सकते हैं तो यहाँ पर थोड़ी से चोड़ाई कम पढ़ रही थी तो मैंने इसको दो piece में कट किया है उपर वाला हिस्सा इस तरह से square shape में या rectangle जो भी बोलो उस तरह से कट किया है और नीचे की यह लंबी से पटी अलग से कट की है तो थोड़ा सा एक के उपर एक आ रही है यहाँ पर मैं इसको फेवी कॉल से चिपका दूँगी तो थोड़ी देर में ही 5-10 मिनट इसको हवा में छोड़ोगे तो यह बिल्कुल चिपक जाता है तो यहाँ पर मैं इसको फेवी कॉल से चिपका देती हूँ तो नीचे मैंने main fabric कोलटा रखा उसके बाद यह rubber sheet रखी है और इसके उपर जो हम अस्तर लगाएंगे तो अस्तर का कपड़ा इसके उपर रखे एक बार इसको pin से fix कर देंगे बीच बीच में से जिससे कि हम जब सिलाई लगाएं तो इसको बिल्कुल भी आगे पीछे ना कि इसके finishing बिल्कुल perfect आए तो इसमें pin आप जरूर से लगाए पिन ना हो तो आप कच्ची सिलाई कर लीजिए बीच बीच में से तो कोई भी problem नहीं आएगी अब बीच बीच में pin लगाने के बाद इसको कैसे भी रखे बिल्कुल नहीं कि सकता है अब इसके बीच बीच में हमें सिलाई लगानी है और चारो तरव भी एक सिलाई लगा देंगे उसके बाद इसके उपर सिलाई लगानी है मैं pin लगाकर आपको एक बार बता देती हूँ कि इस तरह से हमें इसके उपर सिलाई लगानी होती है और दूसरी साइट भी इसी तरह से कोने को हमें ऐसे पकरना है कोने से और उसके बाद pin लगाकर fix कर देंगे और इसके बाद इसके उपर सिलाई लगा कर fix कर लेंगे अब यहाँ पर मैंने सिलाई लगा कर इसको fix कर दिया इसको अब इस तरह से खोलना है और इसके बाद जो side वाला ये हिस्सा खुला है थोड़ा सा हिस्सा मैंने यहाँ पर खुला रखा है क्योंकि यहाँ पर सिलाई आएगी इस तरह से जब हम पकड़की लगाएंगे तो थोड़ा सा कपड़ा सिलाई में जाएगा कोने से तो थोड़ा सा हिस्सा मैंने इसका खुला रखा है और दूसरी साइड वाले हिस्से को भी इसी तरह से जोड़ना है और पिन लगा कर फिक्स कर देंगे और इसके बाद इसके उपर भी सिलाई लगा देंगे अब यहां दोनों साइड मैंने सिलाई लगा दी है और अब इसको हम सीधा कर लेते हैं सीधा करने के बाद इसकी शेप कुछ इस तरह की आई है और अब इसमें हम अटेज करेंगे जिप अब हमें ये देखना है कि इसके उपर जो जिप या चैन जो है हमें किस तरह से लगानी है तो जिप को हमें उल्टा रखना है नीचे वाले हिस्से के उपर इस तरह से बाहर की तरफ जिप को मैंने उल्टा रखा है इध्यान रखेगा बाहर की तरफ और जिप को रखना है उल्टार उसके बाद इसके किनार के उपर सिलाई लगा देनी है तो यहाँ पर मैंने नीचे की साइड जिप को लगा दिया है यहाँ कॉर्णर से मैंने लगाना शुरू किया था बिल्कुल कॉर्णर से लगाना कर लिया है और उसके बाद इस जिप को हमें खोल कर लगाना अगर हम बंद बंद ही लगा देंगे तो बैग बंद ही रह जाएगा तो जिप को हमें पहले खोल लेना है और उसके बाद इसके उपर वाले हिस्से की तरफ जोड़ना है इसको अब उपर वाले हिस्से की तरफ ही शेप आएगी और इसके बाद इस उपर वाले हिस्से की तरफ चैन को इस तरह से लेकर सिलाई लगा देनी है तो यहाँ पर मैं चैन पर सिलाई लगाने से पहले यह पिन से फिक्स कर रहे हूं जैसे कि सिलाई लगाने में आसानी रहे और कहीं पर किछाव जादा या कम ना रहे बिल्कुल सही आये चैन का साई जैसे नीचे की तरफ लगाया है उतनी ही चैन उपर की तरफ आनी ची ऐसे नहीं है कि नीचे वाले हिस्से में हमने थोड़ी सी लंबी चैन लगा दी उपर वाले में थोड़ी सी छोटी रह गई तो ऐसा नहीं करना है तो उपर वाले हि इसे में भी चैन लगा दी है अब इसके बाद हम इसमें जो धागे वगरा निकल रहे हैं और जो इसके कॉर्णर पे जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी अब यहाँ चैन लगाने के बाद अंदर की तरफ बहुत से धागे वगरा निकले हुए होते हैं और जो यह कपड़ा होता है तो इसकी किनार को कवर करने के लिए आपे मैंने यह तेरची उरेब वाली पट्टी की कटिंग की है तो इस तरह की लंबी उरेब पट्टी किस तरह से कटिंग करते हैं इसका वीडियो भी मेरे चैनल पे अप्लोड किया गया है तो उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी वो जाकर आप जरूर चैक कीजिएगा उसके बाद कुछ मिंटों में ही आप बिल्कुल बहुत ही लंबी चाहिए आपको कितनी भी लंबी बनानी हो लंबी लंबी उरेब की पट्टी तैयार कर सकते हो आपको एक एक पकड़ की सिलाई नहीं लगानी पड़ेगी तो इस उरेब की पट्टी को अंदर की साइड हमें इस तरह से सिलना है किनार के उपर एक सिलाई लगानी है अब यहां मैंने इस उरेब वाली पट्टी को यहां पर एक सिलाई लगा दी है और इसके बाद इसको डबल फोल्ड करते वे यानि जो अंदर की तरफ जितने भी क कपड़ा था उसके ऊपर कपड़े को इस तरह से फोल्ड करते वे सिलाई लगा दिया है इसके बाद जो ही किनार निकली हुई है इसको हम इस तरह से फोल्ड करना है और उपर की तरफ से सिलाई लगानी यानि सीधी तरफ से किनार के उपर सिलाई लगानी है जिससे कि यह जो निकला हुआ कपड़ा है थोड़ा खड़ा खड़ा रह रहा है ये बिल्कुल अंदर की तरफ शेप में आ जाएगा और ये लीजे इसके किनार के उपर भी मैंने सिलाई लगा दिया और जो अंदर की तरफ सिलाई लगाती उसके उपर भी मैंने याँ पे इंटरलोग कर दिया है अगर आपके पास interlock करने का नहीं हो तो आप उसके उपर भी ये उरेप वाली पट्टी लगा सकते हो अब इसको हम सीधा कर लेते हैं और ये बहुत ही खुबसूरत सा organizer box बन कर तैयार है इसमें हमने rubber seat लगाई है इसलिए इसकी shape बिलकुल perfect रहती है इसमें कुछ भी cardboard वगरा लगाने की ज़रत नहीं है उपर से इसकी चोड़ाई आप देख सकते हो 20 इंच आ रही है ये देख सकते हो perfect 20 इंच की चोड़ाई है सौरी लंबाई है और चोड़ाई इसकी 10 इंच की है और height भी इसकी 10 इंच की ही है तो ये ही मैंने आपको starting में बताया था जितनी ही इसकी चोड़ाई रहेगी उतनी ही इसकी height रहेगी जिस तरह से हमने cutting किया है तो आप अपने दिमाग में एक height रख लीजे कि इतनी height का हमें back बनाना है तो उतनी ही चोड़ाई रह जाएगी और इसकी लंबाई आप कितनी भी कर सकते हो तो इस तरह से ये organizer box बन कर तयार है तो मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर से बताना और पसंद आए तो like, share and subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा